किया गया किया जा रहा है इस कार्जक्रम में CRPF के अराधिकारी सहित जीले के तमाम प्रसास्तिक पदाधिकारी एबंपुलिस पदाधिकारी जो है सो उपस्थित हो करके उनको राजकिये सम्मान के साथ सरधांजली दे रहे हैं देख सकते हैं कि अंतिम संसकार कार्ज में जो है सो लाखों की संख्या में यहां पहुँच करके उन्हें नम आखों से सरधांजली दे रहे हैं बता दे कि यहां काफी संख्या में लोग पहुँचे हैं जगा जगा से पहुँच करके उनके अंतिम विदाई कार्जक्रम में सरीक हुए है और भारत माता की जैगोश के साथ उन्हें राजकिय समान के साथ अंतिम संसकार कर कि जा रही है उनके पैतरी गाम में सुबह से ही काफी संख्या में लोग उमर चुकी है देख सकते हैं जगा-जगा लोग भढ़ हुए हैं कोई ऐसा जगह नहीं है जहां कि लोगों की भीर नहीं दिख रही होगी काफी संख्या में लोग पहुँचे हैं जैसे ही लोगों को पता चला कि अमर सहीद अजय कुमार जहाजी का पार्थिव सरीर आज साम उनके पैत्री गाम बाकी पहुँच रहा है लोग रात से ही आना उस गाउं में सुरू कर दिये उसके बाद आज सुवह साथ बजे राजकिय सम्मान के साथ अंतिम संसकार जो है की गई है जैसा कि आप देख सकते हैं तमाम विभाग के लोग अलाधिकारी पहुँच करके राजकिय सम्मान के साथ उन्हें सरधानजली दिये है और उसके बाद जो है उनका अंतिम संसकार उनके पैत्री गाम बाकी में किया गया है मनिपूर हमले में सहीद हुए भारत के सपूत मितला के लाल अजय कुमार जाजी का अंतिम बिदाई का अर्चक्रम उनके पैत्री गम बांकी में किया जा रहा है देख सकते हैं परिवार के लोग किस प्रकार से फफट फफट कर अमर सहीद अजय कुमार जाजी को नम आखों से सर्धांजनी दे रहे हैं एबं फूट फूट कर जो है सो रो रहे हैं आज से देखिए हमारे लेकिन हमारे चेत्र में ही है और यह जो छती हुई है इसको तो कोई पूट्टी नहीं कर सकता है और भारत मा के लिए शेहिद जाजाजी को हम फिरदैस सभा शुमन अर्पित करते हैं और उनके इशोर से कामना करते हैं कि उनके परिवार को सकती दे और हर समय उनके साथ हम है और जब भी हमारे ज़रत हुई